गुड आफ्टरनून एवरीवन, कैसे आप सभी? हेलो, वेलकम, स्वागत है आपका। क्या आप मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, सब चीज़ें क्लियर हैं? यस, आई होप सो। क्या आप मुझे देख पा रहे हैं? जी वेलकम स्टूडेंट, आ जाइए, शेयर कर दीजिए क्लास को ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ सकें। आज हम करने वाले हैं pandit jawaharlal nehru, ठीक है। तो ये हमारा unit number three political science का पार्ट है और इसके अलावा आपका यूनिट नंबर थ्री जो है वो कंप्लीट हो चुका है। एक दो चैप्टर काफ़ी मैंने जो है आपको स्पेशल क्लास में भी कराए हैं और काफ़ी आपको यूट्यूब में भी कराए हैं। Unit two and unit one के भी सेशंस आपको मिल जाएंगे, तो ठीक है। रेगुलर बेसिस पर आपकी ये क्लासेस हो रही है स्टूडेंट, डेली बारह बजे, और आपको ये क्लासेस जो है वो लेनी है। कल आपके जो है एमसीक्यू क्लास है, उसको आप मिस मत करना, ठीक है। कल एमसीक्यू क्लासेस है आपकी। और कम्युनिकेशन मैंने आपको करवाया है यूट्यूब उस पर स्पेशल क्लास में थ्योरी सेशंस, तो वो आप देख सकते हो अगर आपने नहीं देखा है। कम्युनिकेशन से रिलेटेड ही एमसीक्यूज आपको करवाए जाएंगे, ठीक है। चलिए आ जाइए। मेरा नाम है Dr. Barkha. अगर फर्स्ट टाइम मेरी क्लास ले रहे हैं स्टूडेंट तो आ, मैंने पीएचडी एमए एमफिल सब दिल्ली यूनिवर्सिटी से किया है, चार साल का एक्सपीरियंस है, स्पेशलाइज हूँ comparative study, African study, political science में, नेट क्वालिफाइड हूँ। बरखा दो हज़ार बाईस ये मेरा कोड है, ये आप लगा सकते हैं Unacademy Subscription के लिए, ठीक है। आप ये टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा होगा। और सेवन डेज़ का free trial आपको आ रहा है, आज लास्ट डे है स्टूडेंट। वैसे अब जो है आपका टाइम बढ़ गया था और पाँच मई मतलब आज लास्ट डे है सेवन डेज free trial के लिए। तो सेवन डे free trial के लिए आपको क्या करना है, आपको मेरा कोड लगाना है बरखा दो हज़ार बाईस और एनरोल करना है अपने आप को सेवन डेज़ के फ्री प्लस कोर्स में। प्लस कोर्स एकदम फ्री मिल रहा है सात दिन के लिए, तो जो चीज़ फ्री मिलती है स्टूडेंट वो तो पक्का लेनी ही चाहिए, ठीक है। उसके बेनिफिट आपको पता चल जाएंगे, क्या क्या चीज़ें आपको मिल रही है। फ्री क्लासेस देखने के लिए मिलेगी, नोट्स मिलेंगे, आप मॉक टेस्ट दे सकते हो। और साथ ही साथ इस संडे से इस संडे से इसी संडे से जो है आपके मॉक टेस्ट भी शुरू हो रहे हैं रात को नौ बजे। इसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक लिंक भी दिया हुआ है, उस पर जाकर आप क्लिक कर सकते हो, ठीक है। प्लस आइकॉनिक दो प्लान है, अगर आपको मेरी क्लासेस पसंद आती है तो प्लस या आइकॉनिक में से कोई भी प्लान आप ले सकते हैं। प्लस से मिलता है इंडिया के best educator live classes, PDF quizzes, structured course और आइकॉनिक में ये चारों बेनिफिट के साथ personal coach, study planner, study material, expert guidance and test analysis आपको मिल जाता है। मेरी प्रोफाइल फॉलो कर लेना अनअकैडमी पर, मेरी स्पेशल क्लासेस भी होती रहती है स्टूडेंट्स, वो आप देख सकते हैं। स्पेशल क्लास में आपको poll session, raise hand option, notes सब चीज़ें मिल जाती है और इंटरेक्टिव ज़्यादा होती है वो क्लासेस, तो रिकॉर्डेड सेशंस भी आप मेरे देख सकते हैं। और डेली जो है ढाई बजे।
ढाई बजे आपकी क्लास हो रही है आज। कम्युनिकेशन एमसीक्यूज मैं आपको करवाऊंगी, ठीक है, वो आप देख सकते हैं ढाई बजे। और four thirty P M, four thirty P M आपकी क्लास होगी political science के एमसीक्यूज़ की। तो दोनों ही एमसीक्यूज़ चल रहे हैं और थ्योरी सेशंस भी चल रहे हैं, ठीक है। कल ही आपका कम्युनिकेशन का थ्योरी सेशन खत्म हुआ है। यस, गुड आफ्टरनून जी, गुड आफ्टरनून एवरीवन। आ जाइए, शेयर कर दीजिए क्लास को जी। देखिए कुछ कुछ पीपीटी ना बाइलिंगुअल नहीं है, उसके लिए मैं सम, ठीक है, सॉरी कि आपको बाइलिंगुअल पीपीटी मैं नहीं प्रोवाइड करवा पा रही हूँ, ठीक है। अदरवाइज हिंदी में है, आपको समझ में तो I think आ ही जाना चाहिए। तो pandit jawaharlal nehru के बारे में जो बातें हैं वो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, जब भी हम इनका नाम सुनते हैं तो यस कि ये हमारे आ, क्या थे बताइए, pandit jawaharlal nehru क्या थे, क्यों फेमस हैं ये? प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, प्रधानमंत्री थे, इसीलिए तो हमें पता है ना, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर हमारे pandit jawaharlal nehru, ठीक है, ये थे। और इसके बाद ये जो है nineteen eighty nine, eighteen, eighteen eighty nine से हमारा इलाहाबाद से इनका जो है जन्म हुआ और बाद में ये कांग्रेस में शामिल हुए, लाहौर अधिवेशन में गए। स्वतंत्रता के बाद पहले प्रधानमंत्री, यहाँ पे लिखा भी है, स्वतंत्रता के बाद 1947 के बाद पहले प्रधानमंत्री ये बने। बच्चों को बहुत प्यार करते थे इसलिए चाचा नेहरू, और इनका जन्मदिन जो है 14 नवंबर बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया। मेन आपको जो चीज ध्यान रखनी है, इनका पंचशील का सिद्धांत जो था ना, पंचशील का गुट निरपेक्षता वाला जो सिद्धांत है, और ठीक है, तो पंचशील वाले इसमें ही गुट निरपेक्षता आ जाता है वैसे तो, पर ये इंपॉर्टेंट इसमें से क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर, ठीक है। गुट निरपेक्षता और पंचशील में से आने की संभावना रहती है, या फिर बुक्स के नाम तो पूछ ही लेते हैं, अदरवाइज कंपैरिजन में आ जाता है कभी कभी, जैसे महात्मा गांधी जी से इनका बहुत ज़्यादा, गांधी या अंबेडकर से इन uh, जो है ऐसे कंपैरिजन में आ जाता है। गांधी जी के साथ तो कई जो है थिंकर्स का कंपैरिजन आ जाता है, ठीक है। तो कंपैरिजन में भी आ जाता है, बुक्स भी आ जाती है, इनके सिद्धांत भी आ जाते हैं, इनकी नीतियाँ भी आ जाती है, कई बार डिटेल में भी पूछ लेते हैं। तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया इनकी रचना थी, toward freedom and autobiography, letter for the nation, a bunch of letter, unity of India, ठीक है। तो ये सारी इनकी रचनाएं थी। बाकी यस, एक बार लाइक एंड शेयर कर दीजिए स्टूडेंट्स, एक बार लाइक एंड शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो जैसे बाकी थिंकर्स थे ना, आ, बाकी थिंकर हम पढ़ते हैं, उनके कुछ ना कुछ बहुत ज़्यादा अलग विचार जो उन्होंने दिए वो हम वहाँ पे पढ़ते हैं, है ना। लेकिन नेहरू जी के साथ ऐसा नहीं था, Jawaharlal Nehru जी के साथ ऐसा कोई विचारधारा हमें अलग से देखने के लिए नहीं मिलती है। उन्होंने जो राजनीति में रहते हुए काम किए वही चीज़ें उनकी विचारधारा के रूप में, ठीक है, हमें देखने के लिए मिलती है। मतलब एज अ प्रधानमंत्री उन्होंने देश के लिए जो काम किए वही इनकी विचारधारा मुख्य रूप में हमें देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। आ, उनको प्लेटो, अरस्तु, मैकियावेली जैसे कि बाकी थिंकर हैं उनकी तरह हम ऐसे थिंकर नहीं मान सकते कि एक दार्शनिक है या इनके कोई अलग से विचार। वही चीज़ मैंने आपको बताई कि क्योंकि वो जीवन में नहीं, जीवन में जो चीज़ अपना रहे थे, जो उन राजनीतिक दौर था उनका, उसमें जो उन्होंने काम किए देश के लिए, वही चीज़ें उनके जो है विचार बनकर उभर कर आए, ठीक है। तो आ, उनकी आत्मकथा एंड ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है। उसके अलावा ज़्यादातर लेटर्स हमें मिलते हैं नेहरू जी के जो उनके बारे में बताते हैं, ठीक है। राष्ट्रवादी नेता थे ये, ठीक है, सांस्कृतिक बहुलवाद की बात करते थे। राष्ट्रवाद का मतलब है कि सारा, ठीक है, एक राष्ट्र, उदार राष्ट्रवादी थे, ठीक है। राष्ट्र के भावनात्मक पक्ष पर इन्होंने बहुत ज़्यादा बल दिया। भारत को एक संस्कृति के रूप में देखा, ठीक है, मतलब एकता के रूप में ये देखना चाहते थे, ठीक है। कुछ कुछ वर्ड्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, जैसे कि synthetic universalism, cultural pluralism and synthesis. ये कुछ वर्ड्स हैं जो इन्होंने अपने राष्ट्रवाद के लिए यूज किए हैं, ठीक है। मतलब राष्ट्रवाद को जिस राष्ट्रवाद के रूप में आप समझते हो वैसा ही समझो, बस इन्होंने एक ब्रॉड आइडिया जो है रविंद्रनाथ टैगोर से ले लिया था, जो था यूनिवर्सलिज्म में, ठीक है, जैसे सर्व राष्ट्र स्वभाव वाला वो विचार। और इसके बारे में अगर डिटेल में नहीं पता है, कुछ कंफ्यूजन होती है स्टूडेंट कहीं पे भी किसी भी वर्ड की, तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या कहते थे, राष्ट्रवाद क्या है? व्यक्ति की स्वतंत्रता हो, विधि के अनुसार शासन हो और संविधान के अनुसार शासन हो, वही मुख्य राष्ट्रवाद होता है। और शांति, उदारवाद, तर्कवाद, ये सारी चीजों पर इन्होंने बल दिया, ठीक है। अब ओके, जो मेन इनके लिए इम्पोर्टेंट है, जो आपको ध्यान रखना है, वो है पंचशील का सिद्धांत। ठीक है, पंचशील के सिद्धांत में से क्योंकि क्वेश्चन आया है, बनता है, कई बार बनने की संभावना हमेशा रहती है। 1954 में ये आया था, भारत और चीन समझौते के दौरान पांच अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता के लिए पांच इन्होंने विधान सिद्धांत दिए कि ये चीज तो किसी भी इसमें होनी ही चाहिए, कोई भी देश, पड़ोसी देश हो या कोई से भी देश के साथ हम ट्रीटी करते हैं तो ये पांच चीजें उनको जरूर अपनानी चाहिए। ठीक है, एक दूसरे की प्रादेशिक अखंडता, प्रभुसत्ता का सम्मान करना, मतलब एक दूसरे के पर्सनल इन उसमें मैटर में इंटरफेयर ना करना। ठीक है, आपके जो टेरिटरी है उसके अंदर आप रहकर जो भी करें उससे पड़ोसी देश को कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ठीक है, मतलब आपकी प्रभुसत्ता है, आपका मन है, आप क्या अपने देश में कर रहे हैं उस तो दूसरे को उस पर आके इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, ना ही वो कर सकते हैं। ये होता है टेरिटोरियल इंटीग्रिटी या सोवरेनिटी। ठीक है, परस्पर अनाक्रमण, नॉन एग्रेशन, मतलब आप जो है दूसरे देश पर आक्रमण नहीं करेंगे। हालांकि अभी हमें एक दो कंट्रीज में दिख रहा है कि किस तरह से आक्रमण हाल फिलहाल में सालों में हो रहा है। तो ये क्या कहते हैं, इनका सिद्धांत है कि परस्पर अनाक्रमण होना चाहिए, मतलब नॉन एग्रेशन होना चाहिए, लड़ाई युद्ध वगैरह नहीं करनी चाहिए। एक दूसरे के आंतरिक मामले में अहस्तक्षेप, एक दूसरे के, ठीक है, ये टेरिटोरियल इंटीग्रिटी हो गया, आपके बॉर्डर के अंदर जो भी काम हो रहा है आपकी टेरिटरी को कोई ना छेड़े। आंतरिक मामले में हस्तक्षेप के आपके आंतरिक मामले में जो भी हो रहा है उसमें कोई नॉन इंटरवेंशन हो, ठीक है, कोई हस्तक्षेप ना हो। समानता और पारस्परिक लाभ हो, मतलब सब समानता के साथ रहे और सभी को लाभ हो। ठीक है, समानता वाला व्यवहार, सारे कंट्रीज की बात हो रही है, लोगों की बात नहीं हो रही, यहाँ पे इंटरनेशनल लेवल की बात हो रही है। शांतिपूर्ण सह अस्तित्व और आर्थिक सहयोग हो। आर्थिक सहयोग के लिए आपको पता ही है ट्रीटीज वगैरह होती रहती है व्यापार से रिलेटेड, एंड शांतिपूर्ण सहयोग के लिए, सह अस्तित्व के लिए भी ट्रीटीज हर कंट्री दूसरी कंट्री से करता है कि दूसरा देश ताकि उस पर आक्रमण न करे। ठीक है, तो मतलब शांतिपूर्ण तरीके से हम रहेंगे अपने अड़ोसी पड़ोसी या किसी भी देश के साथ। चलिए, तो ये पांच चीजें हैं, territory integrity, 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 non aggression, non intervention, equality, economic support and शांतिपूर्ण से अस्तित्व के क्या बोलेंगे, पीसफुल।
डेमोन्स्ट्रेशन, पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन, ठीक है, ऐसा कुछ बोलते हैं इसको। चलिए, तो ये पांच चीजें याद रखना और ये रखना, ये याद रखना कि किस लिए ये हुआ था, ठीक है। ये पांच सिद्धांत भारत और चीन के साथ समझौता हुआ था 1954 में, अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता के लिए हुए थे ये पांच सिद्धांत, अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता के लिए लाए गए थे। कौन लाया था? नेहरू जी लाया था पंचशील के सिद्धांत, ठीक है, ताकि शांति व्यवस्था कायम रह सके, कोई एक दूसरे पर। इससे पहले क्या हो रहा था, उपनिवेश ना बनाया, ये क्यों आए सिद्धांत स्टूडेंट, सिंपल सी बात है, इससे पहले हम उपनिवेशी जीवन जी रहे थे, ठीक है, उपनिवेश बनाए जा चुके थे, तो वो सिचुएशन दोबारा ना आए, कोई हम पे आक्रमण ना कर दे, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग इतना उपनिवेश बनने के बाद जो है उतने स्ट्रांग उस पर नहीं थे, तो ऑफ कोर्स ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने ज़रूरी थे जिससे हमारे देश की सुरक्षा हो सके, ठीक है। तो पंचशील का सिद्धांत सुरक्षा, आस्था और विश्वास की भावना को बढ़ावा देता है। किस किस को? एक तो सुरक्षा, आस्था और विश्वास, ठीक है, मतलब हम दूसरे पर बिलीव करके ही तो कर रहे हैं कि वो हमारे बाउंड्रीज में, हालांकि उसके बाद काफ़ी बाउंड्रीज को छेड़ा गया, ठीक है, और बाउंड्रीज को लेकर काफ़ी युद्ध भी हुए। तो अभी भी अगर बाउंड्रीज की बात आती है तो अभी भी कई कई बार जो है आपको ये देखने के लिए मिल जाता है कि लोग जो है बोलते हैं कि ये मेरी बाउंड्री है, ये मेरी बाउंड्री है टाइप, ठीक है। तो 1956 में, 1954 में नेहरू की टीटो संयुक्त घोषणा और नेहरू टीटो नासिर घोषणा में इन्हीं सिद्धांतों की पुनरावृत्ति और पुष्टि की गई, ठीक है। एक तो ये सिद्धांत 1954 में आया, लेकिन 1954 के बाद जब नासिर घोषणा हुई, नेहरू टीटो नासिर घोषणा, उसमें ये दोबारा रिपीट किए गए 1956 में भी। अब आता है इनका विचार है धर्मनिरपेक्ष थे, ठीक है, धर्मनिरपेक्ष। धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, आप क्या समझते हो धर्मनिरपेक्ष से, बताइए फटाफट, मैं आपके आंसर का वेट कर रही हूँ। यस, तो धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है स्टूडेंट, आप ऐसा नहीं है कि आप जो है आ, किसी भी धर्म के साथ या फिर सब धर्मों का खंडन करेंगे या सारे धर्मों को अवहेलना करेंगे कि धर्म से दूर हो जाएंगे, नहीं। धर्मनिरपेक्ष का मतलब ये कभी नहीं होता है कि धर्म से खुद को अलग कर देना, ठीक है। धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है ध, सभी धर्मों को, ठीक है, एक जैसा सम्मान दिया जाए, ठीक है, सभी धर्मों को एक जैसा सम्मान दिया जाए और किसी भी धर्म को कोई विशेषता ना दी जाए, ठीक है, किसी भी धर्म को कोई ऐसा स्पेशलाइजेशन ना किया जाए। तो किसी एक धर्म के साथ न जुड़कर सभी धर्मों को समान मानना या सभी धर्मों को इक्वल मानने को ही, ठीक है, सही समान इक्वल एक ही बात होती है, आपका धर्मनिरपेक्ष कहलाता है। तो वो देखो नेहरू वैज्ञानिक भी थे, उद्देश्यवादी, अज्ञेयवादी, लोकवादी, ये सारी चीजें थी उनमें। धर्म में भी पूरी उनकी निष्ठा थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर उन्होंने साफ साफ बोल दिया कि हमारा जो देश होगा वो धर्मनिरपेक्ष देश होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे धर्म है इंडिया में, ठीक है, और सारे धर्मों की रक्षा करना जरूरी है। तो अगर ये कह देते कि सिर्फ हिंदू धर्म ही इम्पोर्टेंट है या कोई एक धर्म ही, तो बाकी धर्मों का क्या हो जाता, डिस्क्रिमिनेशन टाइप का हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पे धर्म का अर्थ किसी धर्मनिरपेक्षता का अर्थ किसी धर्म का खंडन करना नहीं होता, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि अपने आप को धर्म से बिल्कुल अलग कर देना, इसका मतलब होता है कि सारे धर्मों को इक्वल समझा जाएगा, ठीक है, और सारे धर्मों के अनुयायी को समान अवसर दिए जाएंगे, मतलब किसी एक को स्पेशलाइजेशन नहीं करना, ठीक है। वे धर्म के विरोधी नहीं थे, बल्कि मानव जीवन में धर्म को तो वो अच्छा मान रहे हैं, धर्म के महत्व को स्वीकार कर रहे हैं, परंतु ये ये भी जानते हैं कि धर्म में कुछ क्या होता है, नकारात्मक पहलू भी होते हैं, तो उन नकारात्मक पहलुओं को ये रोकना चाह रहे थे, ठीक है। मतलब धर्म की जो बुराइयां होती है वो ना आ पाए, इसलिए उन्होंने धर्मनिरपेक्ष राज्य का समर्थन किया, ठीक है। और वो क्या चाहते थे कि राज्य के आधार पर, एटलीस्ट धर्म के आधार पर राज्य किसी के साथ भेदभाव ना करे, धर्म के आधार पर राज्य किसी के साथ भेदभाव ना करे।
ठीक है, तो वो सांप्रदायिकता के विरोधी थे। अब सांप्रदायिकता क्या होती है? देखो सांप्रदायिकता इसका एकदम उल्टा हो गया, किसी एक विशेष संप्रदाय के हित में कोई बात, ठीक है, किसी एक विशेष संप्रदाय के हित की कोई बात करना वो आपका सांप्रदायिकता हो गया। ठीक है, मतलब आप एक पर्टिकुलर संप्रदाय या पर्टिकुलर धर्म या पर्टिकुलर जाति विशेषता पर आप बात कर रहे हो तो आप क्या हो गए, सांप्रदायिकता को बढ़ावा दे रहे हो, जबकि ये बिल्कुल उसके मतलब इसका विरोध कर रहे थे सांप्रदायिकता का और धर्मनिरपेक्षता का समर्थन कर रहे थे। ठीक है, धर्मनिरपेक्षता से और क्या मतलब है कि राज्य को सामाजिक हित, सामाजिक सुधार, शिष्टाचार, सार्वजनिक व्यवस्था, ठीक है, सामाजिक कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। मतलब राज्य इन चीजों में हस्तक्षेप नहीं करेगा, राज्य धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा, धर्म के प्रति कोई मताग्रह नहीं रखेगा। मतलब आप पहले से ये नहीं रखेंगे कि ये पर्टिकुलर धर्म है तो ये तो ऐसा ही होगा। ठीक है, कोई राज्य जो है वो धर्म के प्रति कोई अपना दृष्टिकोण नहीं रहेगा, जिसको जैसे विश्वास, जैसे रूढ़ियां, जैसे स्वीकार असंग, ठीक है, जैसे स्वीकार करने हैं वैसे वो कर सकते हैं, बट हाँ व्यक्ति उसको अस्वीकार कर सकता है। ठीक है, जरूरी नहीं है कि आप उसको स्वीकार करें ही करें। ठीक है, अपने मान्यता है, रूढ़ियां हैं, आप मानना चाहते हैं तो अभी भी आप देख सकते हैं आपके धर्म में जो भी मान्यता है आप वो मान सकते हैं। ठीक है, उसको कोई आपको मना नहीं करता है मानने के लिए। तो एक तरीके से सभी धर्मों को सहिष्णुता या सौहार्द का भाव रखना चाहिए, इस तरह के ये कहते थे। ठीक है, मानववादी थे, मानव व्यक्ति को नैतिक मान रहे थे। व्यक्ति कैसा होता है? नैतिक, अपने कल्याण और हित के समन्वय की स्थापना स्थापित करने की क्षमता वो रखता है। ठीक है, लोकतंत्र संबंधी विचार। अब लोकतंत्र में क्या मान रहे थे? लोकतंत्र को अच्छा मान रहे थे। ठीक है, लोकतंत्र जरूरी। अब देखो इनके विचार आप देख रहे हो, लोकतंत्र को मान रहे हैं, मानव को मान रहे हैं, पंचशील सिद्धांत, गुटनिरपेक्ष सिद्धांत, धर्मनिरपेक्ष सिद्धांत, तो ये इनके वो सारे विचार है जो इन्होंने राजनीति में रहते हुए किए। ठीक है, राजनीति में रहते हुए जो दिए, जैसे कि लोकतंत्र को अच्छा माना। लोकतंत्र क्यों अच्छा माना? सिंपल सी बात है, ऑफ कोर्स बहुत सारे लोग थे, सभी को अपॉर्चुनिटी राजनीति में भागीदारी देने की बात थी। ठीक है, जनता का कल्याण चाह रहे थे और जानते थे कि जब सब वोट करेंगे तो ऑफकोर्स एक अच्छा डिसीजन होगा, ठीक है। तो जनता के कल्याण, जनता को अधिकार देने के लिए, उनका राजनीति पार्टिसिपेशन के लिए, उनको जागरूक बनाने के लिए, उनको कर्तव्य, ठीक है, उनका अच्छा नेता चुनना उनका कर्तव्य है लोगों का, तो वो सारी चीज़ों के लिए इन्होंने लोकतंत्र को महत्व दिया, ठीक है, लोकतंत्र को महत्व दिया, स्वतंत्रता को महत्व दिया, सामाजिक आर्थिक न्याय को महत्व दिया, ठीक है। और सांप्रदायिक विरोधी थे वो याद रखना, भूलना मत। संसदीय लोकतंत्र का समर्थन इन्होंने किया, ठीक है। विधि के शासन का समर्थन इन्होंने किया। विधि का शासन क्या होता है? रूल ऑफ लॉ, पढ़ा होगा आपने। रूल ऑफ लॉ का शासन मतलब जो कानून के अनुसार हमारा जो भी देश की नीति चले, शासन हो, वो कानून के अनुसार हो। संविधानवाद का मतलब है संविधान पर, संविधान में जो लिखा हुआ है उसके आधार पर जो है शासन किया जाए, ठीक है, संविधान में जो लिखा हुआ है उसके आधार पर शासन किया जाए। नागरिक अधिकारों पर बल दिया, ठीक है, विकेंद्रीकरण पर बल दिया। विकेंद्रीकरण क्या होता है? शक्तियों का बंटवारा हो, ठीक है, शक्तियों का बंटवारा अलग अलग हाथों में, किसी एक हाथ में पावर ना हो, ठीक है। महात्मा गांधी के सिद्धांत के साथ मिलाकर इन्होंने लोकतंत्र के सिद्धांत को एक नया रूप देने की कोशिश करी, ठीक है, महात्मा गांधी के सिद्धांत को मिलाकर दिया। और आप आज भी देख सकते हो कि आज भी हमारे यहाँ पे पंचायती राज है, जो महात्मा गांधी जी का विचार था, जो हमने कल किया था, आपको याद है, पंचायती राज वाला लोकतंत्र को अच्छा मान रहे थे महात्मा गांधी जी। और गांव में आज भी पंचायती राज है, हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो इन्होंने इनके नेहरू जी ने भी उस चीज़ का समर्थन किया, क्योंकि वो जानते थे कि वो भी लोकतांत्रिक है, लेकिन उन्होंने उन दोनों को मिक्स कर दिया, अपने वाला भी शहरों में भी होना चाहिए, ठीक है, शहरों में भी राजनीति को उन्होंने अच्छा माना और गांव में भी, ताकि बेस लेवल तक राजनीति पहुंच सके, उसके लिए उन्होंने, ठीक है, ये सिद्धांत दिया। तो राजनीतिक लोकतंत्र अपने आप में साध्य नहीं है, लेकिन करोड़ों लोगों के दुख दर्द को दूर करने का साधन है। फ्रीडम, इक्विटी, लोकतंत्र में समानता, स्वतंत्रता, ये सारी चीजें जरूरी है। एक व्यक्ति एक वोट लोकतंत्र में, ठीक है, अवसर की समानता मिले, नेहरू जी बोल रहे थे कि अवसर की समानता भी मिलनी चाहिए, सबको समान अवसर मिलने चाहिए ताकि आपकी क्षमता का विकास कर सके। व्यक्ति को अभिव्यक्ति का स्वतंत्रता हो, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हो, ठीक है। तो कभी आप भूलना मत कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन वाला विचार नेहरू जी ने भी दिया था। हम क्या करते हैं नॉर्मली, हम लोग भूल जाते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जीएस मिल याद आता है हमको, ठीक है, जे जे एस मिल याद आता है। समानता पर हम किसको याद करेंगे, ठीक है, रूसो की समानता, स्वतंत्रता, ठीक है, जीवन स्वतंत्रता, संपत्ति का सिद्धांत जब हम बात करेंगे तो किसका, लॉक की बात करेंगे। नेहरू की बात में भी हम जो है, नेहरू जी के जब सिद्धांत की बात आएगी, एक व्यक्ति एक वोट, अवसर की समानता और अभिव्यक्ति की समानता, गणत ये लोकतंत्र की बात, आपका पंथ निरपेक्षता के विरोध की बात, धर्म निरपेक्ष की बात और पंचशील की बात, ये सारी चीज़ें, अंतर्राष्ट्रीयवाद, उसकी बात जब भी आएगी तो इसमें नेहरू का नाम लेना आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सारे इनकी थ्योरी सिद्धांत है, कई बार मैच करने के लिए भी आ सकता है। लोकतंत्र क्यों इम्पोर्टेंट है? ताकि लोगों की विषमताओं का खत्म किया जा सके, निराकरण किया जा सके। लोकतंत्र में क्या होता है? बहुमत का शासन होता है, तो इसलिए परंतु अल्पमत की भी उपेक्षा नहीं की जाती, ठीक है। समाजवाद को भी इन्होंने इम्पोर्टेंट ठहराया, लोकतांत्रिक समाजवाद। समाजवादी को क्या होता है? जो पूरे समाज का कल्याण चाहते हैं, ठीक है। व्यक्तिवादी कौन हो जाएंगे? जो व्यक्ति का कल्याण चाहते हैं। ये लोकतांत्रिक समाजवाद की बात कर रहे थे, मतलब कोई भी चीज आ, कोई भी चीज या कोई भी अच्छा कुछ होना है तो वो पूरे समाज के लिए हो, ठीक है। तो विशाल बहुमत समाजवादी नीति और कार्यवाही का समर्थन किया। अहिंसात्मक थे, ठीक है, ये भी अहिंसात्मक थे। शांतिपूर्ण साधनों का समर्थन इन्होंने किया, ठीक है। तो ये भी नेहरू की तरह अहिंसात्मक कहे जा सकते हैं। उदारवादी थे, उदारवादी थे। कई बार पूछ लेते हैं उदारवादी सीधा थिंकर कौन कौन से हैं, नाम बताओ, मैच करने के लिए बताओ। तो क्वेश्चन में साथ साथ आपको बता रही हूँ किस तरह क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं। चलिए, तो मार्क्सवाद के प्रति भी ये आकर्षित हुए थे, बट उनकी विचारधारा आ, उस तरह की नहीं थी जिस तरह मार्क्सवाद की थी, ठीक है। क्योंकि मार्क्सवादी जो सिद्धांत था वो एकदम अलग आर्थिक समस्याओं को लेकर ज़्यादा था, ठीक है, पीड़ित जनता के उत्थान से रिलेटेड था। लेकिन नेहरू वर्ग संघर्ष में विश्वास नहीं करते थे, वो वर्ग सहयोग में विश्वास करते थे। आकर्षित जरूर हुए थे नेहरू मार्क्सवादी विचारधारा से, लेकिन उतना वो ज़्यादा आकर्षित, मतलब उतना ज़्यादा उसके विचारों को, मार्क्स के विचारों को उन्होंने तवज्जो नहीं दी थी, ठीक है।
अच्छा, अब नेहरू और गांधी जी में क्या-क्या समानता है या क्या-क्या विरोध हमें देखने के लिए मिलता है? नेहरू और गांधी लगभग समान ही उनकी विचारधारा थी, बस गांधी जी जो थे वो धर्म को ज्यादा मान रहे थे और ये धर्मनिरपेक्ष थे, ठीक है, ये धर्मनिरपेक्ष थे नेहरू जो थे, वो व्यक्ति की स्वतंत्रता और उदारवादी विचारों में ज्यादा बिलीव करते थे नेहरू। गांधी जी ग्राम राज्य या विकेंद्रीकरण को स्वीकार किया था, लेकिन नेहरू जी ने पूरे ही समाज की, क्योंकि वो भलाई चाहते थे तो समाजवाद को वो स्थापित करना चाह रहे थे, ठीक है, समाजवादी थे। और नेहरू पंथ निरपेक्ष के समर्थक थे, गांधी जी सर्वधर्म स्वभाव के समर्थक थे, मतलब सारे धर्मों को मिला के चलना। गांधी जी ने आधुनिक सभ्यता को शैतानी सभ्यता कहा था, लेकिन नेहरू जी इसके उल्टे थे, ठीक है। ये क्या कहते थे कि संसदीय लोकतंत्र अच्छा है, ये आधुनिक सभ्यता को भी, जैसे मैंने बताया ना, ये साथ लेके चल रहे थे आधुनिक सभ्यता को, वही चीज यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल रही है कि देखो आधुनिक सभ्यता को गांधी जी शैतानी सभ्यता बोल रहे थे, वहीं नेहरू जी आधुनिक सभ्यता को संसदीय लोकतंत्र से मिलाकर देख रहे थे। मतलब देखो, जैसे मैंने बताया कि इन्होंने पंचशील वाला सिद्धांत भी कायम रखा, उनको भी माना, लोकतंत्र को भी माना, लेकिन शहरी लोकतंत्र को भी उन्होंने लेकर रखा, ठीक है, विकेंद्रीकरण को भी उन्होंने लेकर रखा। भारी उद्योगों का विरोध किया था गांधी जी ने, लेकिन नेहरू जी भारी उद्योगों के समर्थक थे, ठीक है, और वैज्ञानिक तरीकों के समर्थक थे। नेहरू जी गांधी जी स्वराज की स्थापना करना चाहते थे, हर एक आंख से आंसू पूछना उनका ध्येय था, ठीक है। और ये कैसे पूरा हो सकता था? स्वराज वाला, स्वराज क्या हो गया, मतलब देश आजाद हो, हम खुद का राजनीति शासन करें, ठीक है, हम खुद के राजनीति चलाएं और देश का शासन खुद चलाएं। तो ये सपना लोकतंत्र से ही पूरा हो सकता था, क्योंकि लोगों द्वारा बना हुआ शासन हो जाता। अगर किसी कुछ लोगों के हाथ में पावर चली जाती और लोकतंत्र ना होता तो क्या होता स्टूडेंट? तो आपका लोकतंत्र की जगह एक तंत्र वाला शासन हो जाता, ठीक है, किसी एक दो लोगों के हाथ में पावर और सत्ता आ जाती और वही लोग रूल करते रहते, ठीक है, तो वो नहीं ये चाहते थे, इसलिए लोकतंत्र को इन्होंने चुना। तो नेहरू जी ने भी सामुदायिक विकास परियोजनाओं में पंचायती राज और सहकारी समितियों को समर्थन किया, ठीक है, जैसे गांधी जी ने पंचायती राज का समर्थन किया था वैसे इन्होंने भी किया। उनकी दृष्टि में क्या है, लोक इच्छा और सार्वजनिक इच्छा अभिव्यक्ति नहीं थे, बल्कि लोकतांत्रिक शिक्षा के भी साधन थे। दोनों ने ही विकेंद्रीकरण को इम्पोर्टेंट माना, ठीक है। बस ये जो थे वैज्ञानिक प्रवृत्ति को ज्यादा जोर देते थे।
ठीक है, वैज्ञानिक प्रवृत्ति कैसी होती है? सिंपल लैंग्वेज में अगर समझो, विज्ञान कैसे देखता है सारी चीजों को? तार्किक रूप में देखता है। आपके पास कोई प्रूफ होना चाहिए आपकी बात साबित करने के लिए, ठीक है। और जाति और धर्म जैसी चीजें क्या होती है? संकीर्ण होती है। तो आपको याद होगा मैंने बताया था गांधी जी जो थे वो वर्ण व्यवस्था का समर्थन कर रहे थे, ठीक है, जबकि ये एकदम उसके उल्टे थे, ये उसका समर्थन बिल्कुल भी नहीं कर रहे थे। धर्म का विरोध इन्होंने विरोध तो नहीं कह सकते, लेकिन जिस तरह धर्म का समर्थन गांधी जी ने किया उस तरह इन्होंने बिल्कुल उसका समर्थन नहीं किया, ठीक है, कि धर्म को राजनीति में लाया जाए, उसका इन्होंने बिल्कुल ही उल्टा किया था। चलिए, तो यहाँ तक सब समझ आया? कोई डाउट है यहाँ तक आप पूछ सकते हैं, कोई डाउट है तो पूछिए स्टूडेंट्स। अभी जो है टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लस आइकॉनिक दो प्लान है, दोनों में से कोई भी प्लान आप ले सकते हैं, ठीक है। बरखा 2022 ये वाला कोड लगा लेना। अच्छा, गुट निरपेक्षता का सिद्धांत और था, गुट निरपेक्ष का मतलब है किसी भी गुट में शामिल ना होना, ठीक है, वो भी इन्हीं का ही था। प्लस में live educate classes, weekly test, unlimited access, structure course मिल रहा है, सेवन डेज का फ्री सब्सक्रिप्शन मिल रहा है स्टूडेंट। आज लास्ट डेट है, ले लो इसको सब्सक्रिप्शन को, ठीक है। और आइकॉनिक में प्लस के सारे बेनिफिट के साथ personal course, study planner, study material, expert guidance and test analysis आपको मिल जाता है। तो ये सेवन डेज का free trial आप देख पा रहे हैं, पाँच मई आज लास्ट डे है। इसको लेने के लिए कोड मेरा लगा लेना। देखो बी एस टेन भी मेरा ही कोड है, B S ten and Barkha दो हज़ार बाईस, B A R K H A दो हज़ार बाईस, ये भी मेरा ही कोड है, ये भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। बरखा शिवा टेन ये भी आप लगा सकते हैं, दोनों में से कोई भी कोड लगा के ये फ्री सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। और मॉक टेस्ट शुरू हो रहे हैं सात मई से आपके नौ बजे संडे को, वो भी आप ले सकते हैं। अगर आप अभी से एनरोल कर लीजिए, एनरोल करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर लेना। तो अगर इसमें अच्छा परफॉर्म आप करते हैं तो यहाँ पे आपकी रैंक के अकॉर्डिंग आपको अच्छे अच्छे प्राइजेस मिल जाते हैं। आ, इसकी पीडीएफ चाहिए तो मेरी स्पेशल क्लास में आप डिमांड कर सकते हैं, ठीक है। स्पेशल क्लास में दूंगी मैं आपको। ढाई बजे मेरी स्पेशल क्लास है, कम्युनिकेशन वाला एमसीक्यूज मैं आपको करवा रही हूँ, ठीक है, तो वो आप ले सकते हैं two thirty P M and four thirty P M भी आपकी क्लास है स्टूडेंट, political science के एमसीक्यूज आपको करवाऊंगी, ठीक है। तो ये दोनों स्पेशल क्लासेस आपकी हैं अनअकैडमी ऐप पर आज, और अनअकैडमी ऐप अभी तक इंस्टॉल नहीं किया तो कर लो, ठीक है। थैंक यू स्टूडेंट्स, आज के लिए बस इतना ही, और मिलते हैं आपसे ढाई बजे वाली क्लास में।